नमस्कार, हीजी खाना बनाना में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, ये देखें मेरे पास साइड की ब्लेड रखे हुए हैं, ये कहीं काफी सारी, तो बस हम इन नहीं फेंकेंगे नहीं, ये देखें मैं इनको डाल रहे हूं, बोल में ऐसे डाल दें हैं, थोड़ा तोड़ ये मैंने कच्चा आलो लिया है, इसको मैंने काट के दो लिया, इसको मैं काट रहे हैं, मीक्सी के जार में, इसका मैं पेस्ट बनाऊंगी थोड़ा पानी डाल के, ये देखें बस ऐसी काट लें, रफ ली, बस थोड़ा सा पानी डाल के इसका पेस्ट बनाएंगे, ये यह थोड़ा सा में दाल लिया हूँ इसमें कर दोगी में डाल रही हूं इसे क्या होगा हमारे ब्रेट अछे से भीग जाएंगे इसको में थोड़ा सा नीचे दबा देती हूं ब्रेट अच्छे से भीग जाएंगे टेल के तेल गरम हुए एक जीरा जीरा करें जीरा क्रैकल कर रहे है मैं ले रही हूँ, एक बड़ा प्याज कटा हुआ, छोटा-छोटा काटर गया मैंने इसको, यह देखे, बस हलका सब हो जाएगा, हमने बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है इसको, यह देखे, बस हो गया, यह मैंने लिया हरी मिर्ची 3-4, अगर आप बच्चों के लिए बना र आज कल वैसे मार्केट में काफी मिल रहा हरा आप आज, इसको बस मिक्स कर लिया हमने, अच्छे से हलका सा सौते हो गया, अब मैं ब्रेट ले रही हूँ, जो हमने बिग हो के रखे थे, यह नमक डाल लेते हूँ, पहले मैं नमक मिर्च, एक चमच नमक लिया हमने, एक कर लेते हैं, इसको मेर्ट में आख लिया हमने, इसको अच्छे से हम भूनते हूँ, मैश भी करते जाएंगे पहले, इसको अच्छे से मिक्स कर ले, बिलकुल मैश हो जाएंगे बिलकुल रोटी का आठा होता ना, बिलकुल ऐसा बन जाएगा, बहुत ही जल्दी बनके त्यार हो जाता है अच्छा क्या होता कि ब्रैडी कठे हो जाते हैं न साइडों के तो उनको हम ऐसे फियंग देते हैं इतना बड़ी आनाश्ता बने का आपका बच्चे भी बड़ी भी सब खुछ हो जाएंगे देखे कितना सुंदर कलर आगे हमारे अ इससे फ्लेवर भी आएगा सुंदर भी दिखते है यह देखे विसको अच्छी से मिक्स कर लें देके कितनी बड़ी है कोई जैसे हम रोटी बनाते है न अट तामल के बेस वैसा बन गया बिलकुल देखे यह दो बन गया बड़ी एक बड़ी हो घ्यार पर देकिए बस ही हो इसे बिल्कुल फ्लेट कर लेती हूँ जैसे बर्फी को ठंडा कर लिया है अब मैं पर असालि से निकल जाए गए अब थोड़ा सा टैप करते हैं ये देखें अब इसको मन पसंद जैसे भी आपके पास कूकी कटार है ये कोई गिलासी है आप उससे कट कर लें इसके पीसिज तो बच्चों को जो अच्छे लगते हैं, यह देखिए मेरे पास कुकी कटर है, मैं ऐसे काट रहे हूं, यह मैंने लिए सुज़ी, इसको मैं सुज़ी से कोट करके, फिर हम तलेंगे, तो इसमें क्रंच बहुत बढ़ी हाता है, फिर, देखिए मैं दूसरी कुकी कटर से काट अब हाथ से भी इसके शेप बना सकते हैं, कोई आसा नहीं कि आपको कटर से कट करना है, यह देखिए, बस मैं तीसरे बला में इल पास, मैं कुकी कटर रखे थे तो मैं सोसी से, बच्चे तोड़कुश हो जाते हैं, बच्चों को जड़ा अलग-अलग शेपस में बना के द दालते जाएं, इनको गोल्डन फ्राई होने तक हम तल लेते हैं अच्छे से, बच्चों को टीफन में देंगे न, तब अच्चे खुश हो के टीफन पूरा फिनिश कर क्याएंगे, यह देखिए, हमारे हो गए हैं अच्छे से, यह मैं अभी निकाल लूँगे, थोड़े ब्राउन हो जाएं हलके से, मैं यह देखिए, बस मैं निकाल रही है उनको, इनको थोड़े अच्छे से निचोड़ लें ताकि एक्स्ट्रा तेल निकल जाए, और किसी पेपर नेपकिन पे रख लें ताकि उसमें जो तेल है थोड़ा बहुत वो भी साफ हो जाए, यह यह सॉस के साथ मैं इसको सरू कर रही है, प्लेट में कितने सुंदर लग रहा है, तो रेस्पी अच्छी लगी है, तो प्लीज कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, यह देखिए, अपने बच्चों को जुरूर से बना के खिलाएं, यह ब्रेड के, ब्रेड बाइर्स कहत तिरूंगी, thank you